इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन डीटेल आप चेक करना तीन से चार या पाँच वीडियो मैं पोस्ट कर दूँगा एक लिस्ट रहेगी जहां पर इंट्रव्यूस को लेकर प्रप्रेशन पर बहुत सारे ऐसे सवाल का मैंने अंसर किया हुआ है और वो सारे हाडवे और मिट्वर्किंग, सर्वर और डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक को लेकर है और वो सारी वीडियो का डीटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जागा चलिए बात करते हैं इस वीडियो मैं आपको सिखाने क्या वाला हुँ तो definitely मैंने कल एक वीडियो पोश्ट किया था कि आप जौब कैसे अपलाई कर सकते हैं एक फ्रेसर है, non-technical background से हैं तो क्या technical background में आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं जो भी मेरे पास experience था मैंने आप लोगों को शेर किया तक आप अच्छा response मिला उस वीडियो को मैं यहाँ पर उसके आगे के कुछ discussion आप लोगों के साथ करने वाला हूँ तो बिल्कुल वीडियो के साथ बने रही है last तक and last में आप लोगों कुछ bonus tips दे कर जाऊंगा तो चलो यहाँ पर बात करते हैं कि interviews की preparation को लेकर पहले सवाल आए कि हम interviews में क्या तैयार करके जाएं तक कि हमारा आसानी से interviews निकल जाए तो अभी इस वीडियो के detail में मैंने बताया आपको कि मैं वीडियो पोश्ट कर दूँगा जहां से आप देखकर interviews की preparation L1 के लिए कर सकते हैं अगर आप one week का time देते हो और channel के साथ हमारे जुडे रहते हो तो definitely मैं यहाँ पे L1 लेबल पे complete series नए question के according मैं आप लोग को provide कर दूँगा तो within week वीडियो मिल जाएगी ऐसा नहीं कि मैं within week start करूँगा नहीं within week आप लोगों को 2-3 दिन या 5-6 दिन के अंदर वो complete video series मिल जाएगी कि कैसे आप preparation L1 के लिए करते हो and then मैं L2 and L3 के लिए भी preparation कराऊँगा तो साथ मैं बने रही है job मैं L3 लेबल तक आप लोगों को पहुचाऊँगा courses मैं आप लोगों को अवलबल करा रहा हूँ वो भी यहाँ पर आप देख रहे हैं बिल्कुल बहुत सारी videos tutorials हैं यहाँ पर मैं free मैं आप लोगों को provide करता हूँ तो चलो क्यों ना यहाँ पर कुछ query questions था उसको solve कर लेता हूँ सबसे पहला आप लोगों का query यह आया कि सर मैं non-technical background से हूँ और यहाँ पर BA है क्या हम Cisco की training attain कर सकते हैं Cisco मेरे लिए beneficial है अगर आप non-technical है Cisco की training ले रहा है तो देखो ऐसा नहीं है कि BA आपका किसी भी IT industry में जाने के लिए eligible हाई है 10 plus 2 के बाद भी आप Cisco कर सकते हो CCNA की preparation कर सकते हो उसके लिए कोई particular degree आपके पास नहीं होनी चाहिए कि आप तभी कर सकते हो and prior knowledge भी नहीं होनी चाहिए direct आप CCNA कर सकते हो और BA अगर आपका है तो definitely बहुत ही plus point है आप graduate हो plus आपके पास CCNA और SS certification भी हो जाएंगे ऐसी knowledge भी हो जाएगी तो भी आप अपनी job opportunity grab कर सकते हैं तो no doubt अगर आप BA से हैं या non technical किसी भी degree के साथ हैं तो आप CCNA वगरे का course कर सकते हैं उसके बाद next question आता है कि sir windows admin active directory के लिए resume बनाना है already having these profile but need to update the resume and which sorry switch the job now please एक video डाल दो sir बट कोई company job नहीं दे रही है if they knew after the sorry about the two months notice period please provide the solution what to do okay तो बहुत अच्छा सा question है कि अगर आप admin level पर जा रहे हो और आपका resume वगर अपडेट करना है इस सारी चीज़े तो कैसे आप अपना resume update करेंगे सबसे important ही होता है कि अगर आप एक interview में जा रहे हैं और आपका resume सही नहीं है तो HR सायद उसको focus ना करे और exactly आप दिखान आप हो कि what you have skills okay आपके पास skills क्या है so at that situation you have to write a proper resume in proper format जो की काफी plus point आपको job दिलाने में help कर सकता है तो अगर आप resume writing जानना चाहते हैं तो वीडियो का description में एक video link में डाल दे रहा हूं how to write resume आप उस video को देखना आप pressure label के लिए L2, L3 के लिए जा रहे हो जहां कहीं भी तो आप IT field के लिए बहुती best resume आप लोग के लिए रहेगा और बहुत सारे से students and बहुत सारे लोगों को मैंने suggest किया जहां से वो resume काफी जादा impressive रहा तो आप भी उसको use कर सकते हो, उसका format आप design कर सकते हो और उसके लिए कोई भी आपको graphic designing and सब कुछ आने की ज़रूरत नहीं इसलिए आप MS Word पर जाएए और जो format मैंने एक एक चीज बताया कैसे मैं design कर रहा हूं कहाँ आप qualification कौन सी mention करनी है पहले क्या होना चीए बाद में क्या होना चीए A to Z sub mention किया हुआ है अभी वीडियो की description में जाए और रिजमे writing आप वहां से सीख सकते हैं CCNA पर वीडियो या CCNP पर मैंने MPLS और tier networking का पूरा का पूरा index तयार कर दिया है आने वाले समय पर मिल जागा मैं CCNP को थोड़ा सा डाउन इसलिए कर दिया हूँ क्योंकि मैं इतना hardware को series के लिए कर रहा हूँ और एक एक चीज को आप लोगों को सिखा रहा था जो भी CCNP की तयारी कर रहा है मैंने CCNP पर 300 वीडियो अपलोड किया हुआ है और CCNP पर मैंने start किया था बड़ रिस्पॉंस की अगर बात करी जा तो ना ही वीडियो पर अच्छा रिस्पॉंस मिला लिमिटेड लोग महाँ पर देख रहे हैं है ना 2000-3000 तक रीच हो रही है और अगर आप लोग इतने लोग देख रहे हो तो उसको share भी कर सकते हो और support कर सकते हो इससे हमें एक motivation मिलेगा तो definitely हम उस video series को आगे लेकर जाएंगे लेकिन जब हम किसी ऐसे topic पर काम कर रहा हूं और ज़्यादा से ज़्यादा हम उस पर effort दे रहा हूं और आप लोग का कोई response नहीं मिलेगा तो definitely हम कही ना कहीं वहाँ पर demotivate होंगे और ऐसी चीज़ें होते है तो अगर आप response जो भी rate है वो proper तरीके साथ आप उहाँ पर देते हो तो हम लोग उस पर जी जान से काम करेंगे तो चलिए CCNP पर आप लोग की demand आ रही है तो बस आज ये अकल में आप लोग को उसकी वीडियोज प्रोवाइट करना स्टार्ट कर देता हो बड़ रिस्पॉंस अच्छे से अप लोग करना एंड प्लीज सेयर वगर करते रहना उस सेरेज को बहुत ही hard work उसके लिए करना होता है अच्छा, same questions था, देखो, दो महीने के बाद notice period और ये सब चीजों पर मैं काफी detail में discuss करूंगा कि किसी भी company में और अरड़ी है तो क्या उस पर job opportunity हमें दूसरी company में कैसे लेनी चाहिए, notice period होता क्या है, notice period हमें देने से क्या फायदा होता है काफी details में इन सब चीजों पर हम लोग अगले series में बात करेंगे, अगर आप लोग interested हो तो comment करके बता देना, okay यहाँ पर sir, cryptography relative video बनाओ, video description में channel link हमारा ethical hacking school जाओ सीखो, वहाँ पर मैंने नई series स्टार्ट कि, ethical hacking, cyber security, N plus, A plus, सारी चीजों से related, जाइए सीखिए, free में, okay okay, so यहाँ पर sir, Bangalore में कोई academy है और या किस company में, company name for CCNA job, कोई AC company, यह सारी चीज़े, देखो, company research पर तो मैं एक video अलग से बनाओंगा, but आप लोग अगर मेरे से question कर रहे हैं कि how to apply, and इन सब चीजों पर कैसे हम resume, company तक पहुचा यह सब, तो मैंने career course के series में यह सब चीज़े बताया था, बट यहाँ पर फिर से मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को, कि अगर आप अपनी resume को, किसी company तक पहुचाना चाहते हैं, तो बस एक मात्र option आपके पास सबसे best available होता है, जो कि अभी मैं जो experience कर रहा हूँ, मैंने अपने बारे में LinkedIn पर post किया, और अपनी basic details वहाँ पर post किया, अपने experience, job and इन सारी चीजों से related, और मैंने देखा कि after one week or ten days, वहाँ पे काफी अच्छी opportunities हमारे nearest places से, बहुत सारे सी अ जो कि बिल्कुल suitable profile होनी चाहिए, exact वही information आप add करना जो आपके पास है, फालतु की को information add मत करना कि आपके पास 10 साल का experience है, जो कि आपके पास को experience नहीं है, ऐसा कोई attractive CV या ऐसे कुछ चीज़ें वहाँ पे upload करने की कोशिस मत करिएगा, exactly जो आपके पास knowledge है, as it is वही आप apply क करो and smart तरीके से कैसे apply कर सकते हैं, इस पर मैं आप लोग को dedicated LinkedIn की profile कैसे create करी जाती है, सब चीज़ें को video बना दूँगा, but अभी आप LinkedIn पर अपने से भी बना सकते हैं, कोई ज़्यादा tough नहीं है, लेकिन अगर जितने लोगों को चाहिए कि सर बना दो इस पर video है ऐसारी अभी इस सीरीज में बहुत सारी चीज़े बाकी है, और comment करके आप पूछते रहो, मैं आप लोग के doubts को clear करूँगा, तो I hope कि आप लोग के जो भी last doubts से वो clear हो गए होंगे, and मिलते हैं next video में, वीडियो पसंद है, तो like, share, support कर देना, इससे motivation मिलता है, और अगली videos पे हम जल कर दाम जल आब हैं, वीडियो पेंगया, झाय है?